सर, कोalition का सबसे बड़ा फ्लिप साइड ये होता है कि आप जैसे नेता की जिसने पार्ट, Maharashtra में एक ऐसी सरकार चलाई कि जिसमें आपको निर्णय लेने के लिए दिल्ली जाना नहीं पड़ता था, आप कोई भी फैसला मुंबई में बैठकर कर सकते थे। आज की स्थिति में वो चीज बदल गई है। आपके तरफ से आप कौन सा गवर्नमेंट प्रेफर करेंगे, जिस तरीके से आपने 14 से 19 में चलाया या जिस तरीके से आज की स्थिति में सरकार चल रही है? आज हम देखते हैं कि जो एमवीए सरकार में भी था या किसी भी कोalition सरकार में होता है कि खींचतान काफी होती है एक दूसरे के बीच में, कोई भी प्रोजेक्ट को लेकर हर कोई अपने आप को दावेदार, दावेदार के तौर पर साबित करना चाहता है। आज की स्थिति में Maharashtra में कम से कम छह लोग हैं अलग-अलग पार्टियों की जो कहते हैं कि हमारी पार्टी से चीफ मिनिस्टर बनना चाहिए। ऐसी स्थिति में आप सरकार बनाना कितना, सरकार चलाना कितना डिफिकल्टी होगा?
देखिए, पॉलिटिक्स में प्रेफरेंस का सवाल नहीं होता है, मैंडेट का सवाल होता है। प्रेफरेंस तो आपका कुछ भी हो सकता है। प्रेफरेंस तो ये हो सकता है कि 288 में से 288 सीटें हमारी आ जाए और सब हमारा ही बने, लेकिन मैंडेट का सवाल होता है और पॉलिटिकल रियलिटी उस समय की जो होती है उसके अनुसार निर्णय होते हैं।
सर, इसी के वजह से तो 2014 में BJP का फैसला था कि हमें अकेले लड़ना है, क्योंकि जब तक आप अकेले नहीं लड़ोगे तब तक आपकी पार्टी की सीटें पूरे पूर्ण बहुमत की तरफ नहीं जा सकती।
नहीं, नहीं, हम
आप कोalition में लड़ेंगे तो आप कोalition में अटक जाओगे।
मैं आपको वापस बताना चाहता हूं, 2014 का चुनाव भी शिवसेना के साथ लड़ना चाहते थे, लेकिन फैसला एक चीज पर अटका था। हम उनको कह रहे थे आप 147 लड़िए, हम 127 लड़ेंगे, बची हुई सीटें अपने दोस्तों को देंगे। उनका कहना था हम 151 से नीचे एक भी सीट नहीं लेंगे। 4 सीटों के लिए शिवसेना ने उस समय हमारे साथ का अलायंस तोड़ा। उन्होंने तोड़ा तो हमको मौका मिला, तो मौका मिला तो हमारी क्षमता लोगों को पता चली और हमको भी पता चली।
आज की तारीख पे भी आपकी उतनी क्षमता है Maharashtra में, तो आज की स्थिति में जब तीसरे पार्टनर के साथ आप चुनाव लड़ोगे तो आपकी वो क्षमता नहीं रहेगी पूर्ण बहुमत से सत्ता लाने के लिए।
हाँ है। नहीं, देखिए ऐसा है, हम लोग अपने पार्टनर को डिच नहीं करते, हम विश्वासघात नहीं करते। कोई पार्टनर हमारे साथ करे तो उसका जैसा जवाब चाहिए वैसा जवाब हम देते हैं, लेकिन जो पार्टनर हमारे साथ है उनमें से किसी को हम दूर नहीं करेंगे।